अब हम त्वचा को गोरा बनाने वाली क्रीम्स के प्रती भारतिये लोगों की स्याह सोच का एक जरूरी डियने टेस्ट करेंगे और अगर आप भी स्किन वाइटनिंग क्रीम यानि त्वचा को गोरा बनाने वाली क्रीम लगाने के शौकीन है तो आपको हमारा ये विशलिशन आज जरूर देखना चाहिए तो अच्छा को गोरा बनाने का वादा करने वाली क्रीम्स के विज्यापनों में आपने अक्सर देखा होगा कि इन क्रीम्स को लगाने वाली महिला या पुरुष को फटा-फट कामया भी मिल जाती है और ये लोग रातो रात स्टार बन जाते है अगर आप भी इस तरह के विज्यापनों से प्रभावित हैं तो हम आपको बता दें कि प्रडुक्स आपके शरीर को गोरा बनाने के वाजाए आपको जीवन भर के लिए रोगी बना सकते है Delhi Institute of Pharmaceutical Sciences and Research ने बाजार में बिकने वाले 11 बड़े ब्रैंड्स की क्रीम्स की जांच करें जांच में पाए गया कि सभी कमपनियां अपनी क्रीम में मर्करी यानि पारे का इस्तिमाल करते हैं जिन प्रडुक्स की जांच की गई उनमें तमाम मशूर ब्रैंड्स शामिल है पहुंचाता है रिसर्च में पाए गया कि मकरी यानि पारा शरीर में जाने पर कैंसर की वज़े भी बन सकता है डबलुएचो के मताबिक क्रीम और साबुनों में पाया जाने वाला मकरी यानि पारा तुच्छा से जुड़ी बीमारिया देने के साथ साथ डिप्रेशन, घबराहट और पेरिफेलल नियूरोपेथी जैसी बीमारियों का कारण बन सकता है। डबलो एचो के मुताबिक चीन में 40% महिलाएं और भारत में 61% लोग त्वचा को गोरा बनाने वाली क्रीमों का इस्तिमाल करते हैं। साबुनों, क्रीम और कॉस्मेटिक प्रडक्स में पाया जाने वाला पारा अकसर पानी में मिल जाता है और ये परहवरण को नुकसान भी पहुंचाता है। यानि गोरापन पाने के आपकी चाहत आपके आसपास के परहवरण को काला करते हैं। आपको बता दें कि भारत में कॉस्मेटिक प्रडक्स में मकरी के इस्तिमाल की इस्तिमाल की इसाज़त नहीं है।